Saharanpur में अभी तक हमने लाल नीली बत्ती, अवैध हूटर, पुलिस लोगो, इस सब के विरुद्ध अभियान चलाते हुए कार्रवाई की है। अब तक हमने 19 चालान और लगभग 65,000 रुपये शमन शुल्क वसूला है और ये कार्रवाई अभी हमारी आगे भी निरंतर चलती रहेगी।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से अफसरों के साथ बैठक में दिए गए निर्देश के बाद पुलिस सड़कों पर उतर आई है। इसके बाद हूटर और सायरन का इस्तेमाल कर हुड़दंग मचाने वालों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया गया है। जहां Saharanpur में भी दर्जनों वाहनों से लाल नीली बत्ती के साथ हूटर उतरवाए गए। Saharanpur के एसपी ट्रैफिक सिद्धार्थ वर्मा ने बताया कि अब तक 19 वाहनों के खिलाफ कार्रवाई की जा चुकी है और 65,000 से ज्यादा का जुर्माना वसूला जा चुका है।
कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के सभी अधिकारियों को निर्देश दिए थे कि सड़कों पर जो हूटर और अवैध रूप से जो बत्तियां लगाकर निकलते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। साथ ही साथ जो पूरी तरह से वीआईपी कल्चर जो बना हुआ है उस पर कहीं ना कहीं पुलिस लगाम लगाए। इसी कड़ी में Saharanpur में पिछले 2 दिन से लगातार कार्रवाई जारी है। बातचीत करेंगे Saharanpur के एसपी ट्रैफिक सिद्धार्थ जी से। सर, जो निर्देश मिलने के बाद क्या कुछ कार्रवाई हुई है अवैध हूटर और बत्तियों के खिलाफ Saharanpur में?
देखिए, उत्तर प्रदेश शासन और यातायात निदेशालय के द्वारा दिए गए निर्देश के क्रम में एसएसपी महोदय द्वारा इसमें निर्देशित किया गया था, जिसमें 11 तारीख से ये निरंतर अभियान चल रहा है और इस अभियान में Saharanpur में अभी तक हमने लाल नीली बत्ती, अवैध हूटर, पुलिस लोगो, इस सब के विरुद्ध अभियान चलाते हुए कार्रवाई की है। अब तक हमने 19 चालान और लगभग 65,000 रुपये शमन शुल्क वसूला है और ये कार्रवाई अभी हमारी आगे भी निरंतर चलती रहेगी।
सर, कुछ संदेश देना चाहेंगे आप ऐसे लोगों जो अभी भी कहीं ना कहीं हूटर लगाकर चलते हैं और अवैध रूप से फ्लैश का लाइट का भी प्रयोग करते हैं?
देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से Saharanpur वासियों से ये अपील करूंगा कि इस तरह का अवैधानिक कार्य जो ज़्यादातर युवा करते हैं, उनको जानकारी नहीं होती नियमों की, इसको बिल्कुल डिस्करेज करें और इस तरह की जब कार्रवाई होगी तो निश्चित तौर पर इसमें कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ये अभियान आगे भी निरंतर चलता रहेगा।
तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जो निर्देश मिले शासन के, उसके बाद Saharanpur पुलिस पूरी तरह से एक्शन मोड में है और कार्रवाई जो है वो लगातार यहाँ पर हो रही है। कई गाड़ियों को सीज किया गया, इसके अलावा चालान यहाँ पर हुए हैं, जुर्माना यहाँ पर भरा गया। इसके अलावा साफ तौर पर संदेश भी दिया गया है कि अगर कोई इसी तरह से नियमों को तोड़ेगा तो उसके खिलाफ भी आगे कार्रवाई इसी तरह जारी रहेगी। TV9 UP के लिए Saharanpur से विकास कपिल।